ये वीडियो में हम लोग सिखेंगे कि कल के दिन बैंक निप्टी और निप्टी में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का कम्पलीट लॉजिक क्या है as per the price action and as per the option chain analysis तो सब सब पहले स्टार्ट करते हैं बैंक निप्टी का analysis अभी आपके सामने मेंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो बैंक निप्टी का 15 मिनिट का spot का चार्ट है अगर आप देखोगे तो आज के दिन market gap down के साथ open हो गया यहाँ पे एक hammer candle pattern बनाया और वहाँ से market ने अच्छा खासा recovery दिया लेकिन यहाँ पे 35,000 के करीब market ने consolidation का zone दिखाया हुआ है जो कि हमारे लिए बहुत ही important zone बन चुका है कल के दिन market आगर इस consolidation के फिर्च को upside की तरफ या downside की तरफ break करता है तो हमें एक बड़िया momentum यहाँ पे दिखाई दे सकता है तो कल हमारे लिए कौन से level important आ रहे है और कैसे trade करना इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते है तो कल के दिन market आगर जो zone मेंने आपके सामने आभी draw किया इस zone के अंदर open होता है कई पे भी और उपर की side में 35143 के level को upside की तरफ break करता है तो उस case में हम लोग 35000 का या 35100 के call को buy कर सकते है और उपर की side में हमारा जो target रहेगा वो 35327 तक का हमें यहाँ पर target मिल सकता है यहाँ पर नीचे की side में आगर market इस level को downside की तरफ break करता है 34906 के level को तो नीचे की side में हमारा जो stop loss रहेगा वो stop loss मातर 70-70 point का रहेगा और उस case में हम लोग 35000 का put जो है वो 35000 के put को buy कर सकते हो और नीचे में हमारा पहला target यह वाला swing low रहेगा अभी यह point को थोड़ा हमें समझना पड़ेगा कि ऐसा क्यों होने की probability है क्योंकि यहां पर market ने आज का जो closing दिखाया हुआ है वो 35000 के उपर है मतलब जो buyer से वो एक expectation के साथ market में रुके हुए है कि कल के दिन market उपर जाने की probability है 35000 के level को market ने hold किया हुआ है अगर flat open होके यहां से market उपर जाने लगता है तो और भी buyer यहां पर interested हो जाएंगे और उस momentum में market उपर जा सकता है अगर कल के दिन market flat open होके downside में इस level को break करता है तो जो लोगों ने 35000 के put के उपर writing किया रहेगा मतलब तेजी के position बने रहेंगे वो सब writer यहां पर trap हो जाएंगे और उनके trapping के वज़े से एक long unwinding का fall हम लोगों को दिखाई दे सकता है और उसकी वज़े से market में downfall आ सकता है अगर market कल बहुत ही gap up होता है 35,327 के level के करीब तो उस case में market reverse होने की probability है तो वहां पर हमें target छोटा मिलेगा क्योंकि यहां पर यह support become resistance का concept अप्ट होगा तो वहां पर हम कम quantity के साथ काम कर सकते है यहां पर मैं आपने free वाले channel में इसका update दे दूँगा free वाले channel का link वीडियो के नीचे description box में मैंने डाला हुआ है जहां पर 1,76,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए है आपे मैं intraday के nipty bank nipty option के signal देता हूँ यह channel को आप वहां पर जॉइन कर सकते हो अभी देख लेते कि open interest का data हमें क्या indicate कर रहा है यहां पर मैं आपके सामने जो option chain लगाया हूँ वो bank nipty का option chain है 30 December के weekly expiry वाला यहां पर आगर आप देखोगे तो नीचे की साइड में तेजी के अच्छे कासे position बने हुए है और उपर की साइड में भी मंदी के अच्छे कासे position बने हुए है तो यह indicate करता है कि market एक range bound या volatile session आने वाले दिनों में दिखाई दे सकता है तो हम लोगों को जो important level है वो level breakout या breakdown करने के बाद ही trade करना पड़ेगा otherwise in between के phase में आप inter मत कीजिए क्योंकि फिर वहाँ पे premium decay की वज़ा से आप option buying में first सकते हो अभी देख लेते हैं कि nipty का data और price action हमें क्या indicate कर रहा है अभी आपके सामने मेंने nipty का 15 minute का spot का chart लगाया हुआ है आज के दिन market जो था वो gap down open होने के बाद same bank nipty की तरह hammer candle दिखा के upside का momentum दिखा दिया है तो यह upside के momentum में नीचे में यहाँ पे हमें जो retracement मिले यह बहुत ही छोटे retracement यहाँ पर मिल चुके है तो यह indicate करता है कि buyer का जो strongness वो थोड़ा जादा है तो कल हमारे लिए important level कौन से रहेंगे अभी आपके सामने मेंने जो 15 minute chart का analysis कर रहा हूँ वो 15 minute chart में यह हमें indicate कर रहा है कि आज के दिन market जो था वो दो बजे के बाद यहाँ पे थोड़ा consolidate हो चुका था तो कल के दिन market यह 17,112 के level को upside की तरफ break करता है flat open होने के बाद तो उस case में हम लोग 17,100 का जो call है उस call को buy कर सकता है उपर की side में हमारा target जो रहेगा वो target 17,155 का रहेगा और stop loss मातर 15 से 20 point का ही sufficient है यहाँ पे कल के दिन market अगर directly gap up open हो जाता है तो इस level से market में दुबारा एक 23 गिरावट होने की probability है इसके पीछे का reason है कि यह एक important swing high बन चुका है और आभी फिलहाल के market में अगर आप देखोगे तो कल मेरे खाल से UK का market बन दे आस्ट्रेलिया का market बन दे तो momentum जो रहेगा वो momentum year end के हिसाब से थोड़ा कम momentum रहेगा तो हम लोगों को ज़्यादा बड़े momentum को expect नहीं करना है छोटे momentum के साथ कम quantity के साथ और छोटे target के साथ हमें काम करना पड़ेगा यहाँ पे नीचे की side में आगर आप देखोगे तो market में multiple support level बन चुके है लेकिन market को अगर नीचे आना है तो उसी सबसे open interest का data बनेगा तो ही sell के position ले लेंगे otherwise immediately हम लोग sell के position नीचे के side में नहीं लेंगे अभी हम लोग देख लेते हैं कि open interest का data हमें क्या indicate कर रहा है आपके सामने मेंने nipty का option chain लगाया हुआ है 30 December के monthly expiry वाला यहाँ पर आप देखोगे तो 17,000 के put में heavy तगड़ी position बन चुकी है मतलब यहाँ पर तेजी करने वालों में बहुत बड़े quantity के साथ add हुए है अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आलमोच 96 लाग shares का open interest बना हुआ है जिसमें से 40 लाग से भी जादा आज ही के दिन बने हुए है मतलब यह बहुत ही crucial support बन चुका है और market अभी आलमोच इसके उपर ही close दिया हुआ है तो हम लोगों को कल के दिन अगर 17,000 के level के करीब market मिलता है तो यहाँ से bounce back देने की very high probability है और उपर की side में अगर आप देखोगे तो यह 17,200 का जो level है यहाँ से लोग exit हो रहे है यह exit जो लोग यहाँ से हो रहे है वो indicate कर रहा है कि उपर की side में जो resistance है वो resistance weak होते जा रहा है मतलब कई न कई यह लोगों को अंदा जा आज चुका है कि expiry से पहले market उपर जाने की high probability है तो इस momentum को catch करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि कल के side जैसे ही कोई नया resistance level break हो जाएगा वैसे हम लोग यहाँ पर buy कर देंगे जैसे मैंने अभी price action के इस सबसे आपको 17,100 का level बनाया यह price action के इस सबसे एक important resistance level आ रहा है जो लोग यहाँ पर option chain का free का analysis का course करना चाते है उसके sub details मैंने telegram channel के उपर दिये हुए है और telegram channel का link वीडियो के नीचे description box में मैंने डाला हुआ है अभी price action के इस सबसे कुछ basic point के उपर आपको focus करना पड़ेगा कि market में किस तरीके से हम लोगों को trade करना चाहिए end का effect होने के कारण FII का activity भी थोड़ा कम है तो आने वाले हफते में 31 तक अगर यह level का breakdown या break up होता है upside की तरब तो ज़्यादा breakout के trade पर heavy quantity के साथ काम मत किजे market को थोड़ा यहाँ पर time consolidation दिखाने दिजे और time consolidation के बाद जब market price का momentum दिखाएगा price action दिखाएगा तभी हम लोग यहाँ पर aggressively trade करना चालू कर देंगे इसी तरीके के educational वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को like कीजे और अपने इस YouTube के educational channel को subscribe कीजे और subscribe करने के बाद bell icon का button दबा दीजे तो जैसे मैं कोई नया वीडियो बनाऊंगा immediate आपको उसका notification मिल जाएगा तो मिलते हैं next educational वीडियो में thank you very much